Hello future IITians, brainstorm series के अंदर आपका स्वागत है। आप सभी लोगों को क्वेश्चन एक होमवर्क में मिला था, क्या आप सभी लोगों ने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है? बड़ा बेहतरीन सवाल था, ऑर्गेनिक और फिजिकल केमिस्ट्री का एक मिक्स सवाल। इस तरह के सवाल पूछे जाने का आईआईटीज में ट्रेंड स्टार्ट है JEE Advanced के अंदर। तो देखते हैं इस सवाल को, करते हैं क्या आप सभी लोग सॉल्व कर पाए इस सवाल को। अपने आंसर को जरूर मैच करिएगा। तो सवाल के लिए आपको रिएक्शन स्कीम गिवन है, reaction scheme, reaction scheme given है, परसेंटेज यील्ड्स गिवन है, परसेंटेज यील्ड्स गिवन है। तो हमारे पास देखो क्या है भाई, मैग्नीशियम कार्बोनाइट का, मैग्नीशियम कार्बाइड का हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं, पी बन रहा है, NaNH2 MAI से रिएक्शन कर रहे हैं, 75% एफिशिएंसी है, क्यू बन रहा है, रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास कर रहे हैं, 80% एफिशिएंसी है, आर बन रहा है और आर का वजन हमें क्वेश्चन में एक्स ग्राम गिवन है। फिर इसी पी को हम लोग Hg2H+ में पास कर रहे हैं तो हमारे पास 333 केल्विन पर एस बन रहा है। बेरियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कर रहे हैं, 80% एफिशिएंसी है, टी बन रहा है और टी की रिएक्शन NaOCl से करा रहे हैं, 80% एफिशिएंसी है, यू बन रहा है और जिसका वजन बाय ग्राम है जो कि डीकलराइज करता है हमारे पास बेयर रिएजेंट को। मोलर मासेस गिवन है, हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। बड़ा आसान सवाल है ये, एक्स की वैल्यू तो 10 सेकंड के अंदर तुम लोग मुझे लगता है निकाल ही लिए होगे। तो जरा देखो, मैग्नीशियम कार्बोनाइट, मैग्नीशियम कार्बाइड सॉरी का हाइड्रोलिसिस कर रहे हैं हम लोग, तो फोर एच टू ओ, तो हमारे पास क्या बना भैया, हमारे पास बना मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और बना हमारे पास 2 ऑफ मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और हमारे पास बनी propyne gas C H three C triple bond C H. तो जरा देखिए यहाँ पर C H three C triple bond C H बना, तो हमारे पास क्या एन ऑफ प्रोपाइन हम लोग लिख सकते हैं। एन ऑफ प्रोपाइन कितना रहेगा, चार बटा चालीस, कितने मोल है इसके, 0.1 मोल, 0.1 मोल। तो इसके मोल हमें पता चल गया कितने मोल दे रखे हैं क्वेश्चन के अंदर, कितने मोल दे रखे हैं इसके, 0.1 मोल दे रखे हैं, 0.1 मोल दे रखे हैं। अब इसकी रिएक्शन हम लोग करा रहे हैं NaNH2 MEI से, तो एसिडिक हाइड्रोजन निकल जाएगी हमारी। यहाँ पर हमारे पास क्या बन जाएगा, ब्यूट टू आयन बन जाएगा, C H three C triple bond C C H three, ठीक है। क्या रिएक्शन कराई है हमने, NaNH2 की रिएक्शन कराई है MEI की प्रेजेंस में। इसकी रिएक्शन एफिशिएंसी कितनी है, 75% है, कितनी है, 75% है। तो अगर इसका 0.1 होता, 100% एफिशिएंसी होती तो 0. कितना बनता, 0.1 बनता, पर 75% एफिशिएंसी तो कितना बन जाएगा, यहां पर बन जाएगा 0.1 इंटू सेवेंटी फाइव बाई हंड्रेड। अब हम इसको क्या कर रहे हैं, इसी ब्यूटाइन को हम लोग रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास कर रहे हैं। किससे पास कर रहे हैं भैया, इसी ब्यूटाइन ब्यूट टू आयन को हम लोग रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास कर रहे हैं। किससे पास कर रहे हैं, रेड हॉट आयरन ट्यूब से, रेड हॉट एफई ट्यूब से हम लोग पास कर रहे हैं। तो यहां पर हमें पता है ट्राइमराइजेशन होगा, इसके 3 मोल होंगे, इसके 3 मोल क्या बनाएंगे हमारे पास, हेक्सामिथाइल बेंजीन बना लेंगे। जरा देखिए यहाँ पर C H three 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 C H three. तो जरा देखिए यहाँ पर अगर इसके 3 मोल होते तो इसका 1 मोल बनता, तो अगर इसके इतने हैं तो इसका कितना बन जाएगा, यहाँ पर बन जाएगा वन बाई थ्री। इसकी एफिशिएंसी भी लिख लेना 80% है, वन बाई थ्री, अस्सी परसेंट एफिशिएंसी है, one by three into eighty by hundred into देखिए कितना, zero point one into seventy five by hundred. तो जरा देखिए यहां पर कितना रहेगा, ये नीचे आ जाएगा, 1000 लगा देंगे इसमें तो यहां से ये कट जाएगा। तो यहां देखिए 75 इंटू आठ हमारे पास कितना हुआ, छह सौ, छह सौ बटा दस हजार और इंटू तीन, यहां पर देखिए कितना बनेगा हमारे पास, एन बनेगा, इसको बोल, इसके मास को, इसके मोल को बोल देता हूं एन। तो हमारे पास देखिए क्या बनेगा, एन बनेगा हमारे पास कितना, यहां पर देखिए 600 बटा तीन इंटू दस हजार, ये कट जाएगा यहां से, कितना आ जाएगा हमारे पास, एन जो आ जाएगा 0.02 मोल आ जाएगा। क्या एन मेरे पास 0.02 मोल आ गया, 0.02 मोल आ गया, तो इसका मॉलिक्यूलर वेट निकाल सकते हो। इसका वजन कितना आ जाएगा, W कितना आ जाएगा इसका, W आ जाएगा 0.02 मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करोगे होता है 1.62, सॉरी 162 ग्राम पर मोल। तो यहां से कितना आ जाएगा हमारे पास 3.24 ग्राम, 3.24 ग्राम पर मोल। बोलो हाँ या ना। एफिशिएंसी और रिएक्शन बेस्ड सवाल था, एफिशिएंसी और रिएक्शन बेस्ड सवाल था, बड़ा ही आसान सवाल था, बड़ा ही आसान सवाल था। बस अगर इस, इस रिएक्शन का प्रोडक्ट नहीं याद होगा क्या इस सवाल को कर पाओगे? बिल्कुल नहीं कर पाओगे इस सवाल को, बेसिक मोल का सवाल है। आगे चलते हैं, इसी रिएक्शन स्कीम के अंदर हमें वाई बताना है। तो देखिए भाई वाई के लिए हम लोग क्या किए हैं, हम लोग प्रोपाइन लिए C H three C triple bond C H, इसकी रिएक्शन हम लोग करा दिए H G two plus H plus के लिए कौन सी रिएक्शन होती है नाम बता सकते हैं, कुचरेव रिएक्शन। यहाँ हमारे पास क्या बना, यहाँ पर C H three C double bond O C H three. यहां पर हमारे पास एफिशिएंसी क्या है, यहां पर हमारे पास एफिशिएंसी 100% है, तो यानी यहां पर इसके 0.1 मोल थे, तो यहां पर क्या इसके 0.1 मोल बने क्या भैया, क्या यहां पर इसके 0.1 मोल बने क्या भैया, इसके 0.1 मोल बने। अब यहां पर क्या होगा हमारे पास, जब भी मैं इसकी बेरियम हाइड्रोक्साइड से रिएक्शन कराऊंगा तो क्या यहां पर एल्डोल रिएक्शन दिख रही है तुम लोगों को, क्या यहां पर एल्डोल रिएक्शन दिख रही है जिसकी एफिशिएंसी कितनी है, 80% एफिशिएंसी है, 80% एफिशिएंसी है। तो यहां पर क्या बनेगा, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कीटोन बनेगा। जरा देखिए यहां पर C H three C C H three double bond C H C double bond O C H three, ठीक है, ये बन जाएगा हमारे पास। तो इसके दो मॉलिक्यूल कंबाइन रहे तो 80% एफिशिएंसी के साथ देखो कितना आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा यहाँ पर 0.1, 0.1, 0.1 कितनी परसेंट, दो मॉलिक्यूल कंबाइंड हो रहे हैं, one by two into eighty by hundred कितने आ जाएंगे यहां पर जरा देखिए तो थाउजेंड लिख देता हूं नीचे, ये काट देता हूं इससे, ये चार कितने मोल आ जाएंगे इसके, इसके कितने मोल आ जाएंगे, इसके मोल आ जाएंगे भैया 0.04 मोल, 0.04 मोल आ जाएंगे इसकी। अब इसी स्पीसीज को हमने NaOCl के प्रेजेंस में हीट किया, हैलोफॉर्म रिएक्शन दिख रही है कितने लोगों को, NaOCl, हमारे पास क्या बनेगा, CH3 C CH3 double bond CH C double bond O OH, और हमारे पास बन जाएगा क्लोरोफॉर्म CHCl3। तो दिस इज आर वाई जो हमारे पास डीकलराइज करेगा बेयर रिएजेंट को, ये हमारे पास क्या है, वाई है, इसका मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करिए तो देखिए 15 15 कार्बन का मॉलिक्यूलर वेट हमारे पास 12 होता है, तो जरा कैलकुलेट करिए इसको, पंद्रह और पंद्रह तीस और बारह हमारे पास प्लस बारह प्लस बारह प्लस एक कितना हो जाएगा यहाँ पर, जोड़ लीजिएगा भाई इसका, इसका मॉलिक्यूलर वेट निकालिएगा आप लोग। इसका मॉलिक्यूलर वेट आपके पास कितना आ रहा है, इसकी एफिशिएंसी देखिए रिएक्शन की 0.04 मोल, इसकी रिएक्शन की एफिशिएंसी कितनी है भैया, इसकी रिएक्शन की एफिशिएंसी 80% है, कितने परसेंट है, 80% है। तो जरा देखो यहाँ पर कितना आ रहेगा ये, ये हमारे पास कितना आ रहेगा, अस्सी बटा सौ इंटू जीरो पॉइंट जीरो फोर। तो जरा इसको नीचे भेजिए तो सौ आ जाएगा, यहाँ पर कितना आ जाएगा, ये ये कट जाएगा एक बार, तो आठ चौक बत्तीस मतलब zero point zero three two mole आ जाएंगे हमारे पास, zero point zero three two mole आ जाएंगे हमारे पास इसके। और इसी का हमें तो वजन पता करना है, तो इसका वजन हमारे पास आया हंड्रेड, तो हमारे पास मॉलिक्यूलर वेट आया हंड्रेड, ये हमारे पास एन आए हैं, तो इसका डब्ल्यू कितना रहेगा, वेट कितना रहेगा, zero point zero three two into hundred. तो जरा देखिए यहाँ से ये थाउजेंड नीचे, ये कट गया, कितना आ गया हमारे पास बत्तीस बटा सौ मतलब थ्री पॉइंट टू ग्राम इसका क्या आ गया हमारे पास वजन आ गया। इसका वजन कितना है थ्री पॉइंट टू ग्राम, यही तो हमारे पास वाई था, देखो थ्री पॉइंट टू ग्राम। क्लियर है सवाल, कॉन्सेप्ट को समझ लो, एफिशिएंसी प्लस रिएक्शन स्कीम का मिक्स सवाल था। अगला चैलेंज जरूर करिएगा, अगला क्वेश्चन आपके सामने आएगा उसको जरूर सॉल्व करिएगा और कमेंट्स में जरूर आंसर करिएगा क्या आप अगला चैलेंज को सॉल्व कर पाए। Thank you.